Welcome दोस्तों, C programming tutorials में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के हम टॉपिक में bitwise operator के बारे में जानेंगे। वैसे तो हम प्रोग्रामिंग हमारा पार्ट चल रहा था, लेकिन इस प्रोग्रामिंग पार्ट में हमारे सामने क्वेश्चन आ गया। क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि write a C program to accept two integer and to compute their bitwise and. तो इसी में हमें इस टॉपिक को एक्सप्लेन करने का मौका भी मिल गया और इसी बहाने हम आपको ये टॉपिक भी एक्सप्लेन करेंगे और साथ साथ इस क्वेश्चन को भी हम लोग सॉल्व करेंगे, क्योंकि bitwise operator बेसिकली क्या करता है कि ये हमारे बिट वैल्यू यानी कि जो कंप्यूटर की बिट वैल्यू होती है जीरो और वन, इस पर कैलकुलेशन करने का काम करता है। क्योंकि हमारा जो C programming है, जैसा कि हम जानते हैं कि it is a middle level types of language, तो इसका ये मतलब होता है कि it is a power of low level as well as simplicity of high level. तो पावर ऑफ लो लेवल का मतलब कि हमारा जो मशीन लैंग्वेज होती है, जिसे हम लोग फंडामेंटल में पढ़ चुके हैं, जो कि हमारी जीरो और वन होती है, जीरो का मतलब स्विच ऑफ और वन का मतलब स्विच ऑन। तो इस तरह की अगर बिट वाइज लेवल पे प्रोग्रामिंग करना हो तो हम किस तरह से bitwise operator का इस्तेमाल करते हैं, और यही कारण है कि bitwise operator को बिट लेवल प्रोग्रामिंग के नाम से भी हम जानते हैं। तो जैसा कि bitwise operator में हमें किस तरह के ऑपरेटर मिलते हैं वो देख लेते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं। तो ये देखिए, पहला हमने देखा है, इसको एंड कहते हैं, bitwise and, इसे कहते हैं bitwise और, इसे कहते हैं bitwise sorry bitwise exclusive और, और ये वंस कॉम्प्लीमेंट होता है, and then left shift and right shift होती है। तो अब ये है क्या, इसका क्या मतलब होता है, इसको समझने के लिए हम एक आपको डायग्राम के थ्रू समझाने का एफर्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं bitwise and की, और की, और एक्सक्लूसिव और या bitwise और जो हमने एक्सक्लूसिव और देखा था उसकी। अब यहाँ पर अगर एंड का सेंस हम समझें तो एंड का मतलब होता है लॉजिकल मल्टीप्लिकेशन, यानी ये क्या कर रहा है कि मल्टीप्लाई करने का काम करता है बिट्स की वैल्यू को। जैसे मान लेते हैं दो बिट्स हमारे सामने है, एक जीरो है और दूसरा वन है, तो ऐसे में जीरो इंटू जीरो करने पे आपको मिलता है रिजल्ट, देखिए जीरो। तो उसी तरह से अगर जीरो इंटू वन करेंगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा अगेन जीरो, वन इंटू जीरो करने पे रिजल्ट मिलेगा जीरो, और वन इंटू वन करने पे आपको रिजल्ट मिलेगा वन। तो ये तो समझ में आ गया कि जो एंड होती है वो लॉजिकल मल्टीप्लिकेशन होती है। चलिए ये तो हमें पकड़ में आ गया। अब इस पर कैसे हम ऑपरेशन करते हैं या किस तरह से हम काम करते हैं, क्योंकि आप लोग फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं या जो भी बिगिनिंग लेवल पे सी को सीख रहे हैं, तो उनको सबसे पहले तो हमें बिट पे कैसे काम करना है ये आना चाहिए, यानी बिट वैल्यू पे काम करना है कि हमको समझना है। तो उसके लिए हम एक एग्जाम्पल का यहाँ सहारा लेते हैं। जैसे इंटीजर की वैल्यू हमने a is equal to twelve ले लिया और दूसरी value b is equal to suppose करते हैं b is equal to हमने यहाँ पर एट ले लिया। तो ऐसे में सबसे पहला काम हमें ये करना है कि हमें इस ट्वेल्व को, यानी कि जो ट्वेल्व और एट है, इसे हमें बाइनरी में लिखने आना चाहिए, यानी बाइनरी लैंग्वेज में हम इसे कैसे लिखें इस एट को हमें ये पता होना चाहिए। उसी तरह से ट्वेल्व और एट को हम बाइनरी में कैसे लिख सकते हैं वो हमें जानकारी होनी चाहिए।
तो इसीलिए सबसे पहले तो हम करते ये हैं कि आपके सामने हम एक टेबल को रिप्रेजेंट करते हैं और उस टेबल के माध्यम से हम इसको सीखेंगे किस तरह से डेसिमल से बाइनरी में हम वैल्यू कन्वर्ट करते हैं, यानी कि इस तरह की कन्वर्जन को हम लोग कहते हैं डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्जन। तो सबसे पहले तो हमें कन्वर्जन पे काम करना होगा। थोड़ा सा टॉपिक बड़ा होगा क्योंकि हमें कन्वर्जन सीखना होगा, कन्वर्जन के बाद ही हम इस तरह के ऑपरेशन को परफॉर्म कर पाएंगे। तो अगर हमारे सामने कोई वैल्यू है 12, तो इसे हम लोग बाइनरी में कैसे लिखते हैं उसके लिए आपको हम एक टेबल दे रहे हैं। उस टेबल को बस आपको थोड़ा सा याद रखना होगा। जैसे वन आपने स्टार्टिंग में लिखा, वन का अगर आप डबल करोगे तो क्या मिलेगा डियर, एक का डबल करने पे आपके सामने टू मिलेगा। ये हमसे ध्यान रखिएगा, जो आप लिखेंगे जिस तरीके से वो होगा लेफ्ट से राइट की तरफ। जैसे आप उर्दू लिखते हैं उसी तरह से लेफ्ट से राइट से स्टार्ट करेंगे और लेफ्ट हैंड की तरफ लिखेंगे। तो एक का डबल दो होता है, दो का डबल करेंगे तो आपको चार मिलेगा, चार का डबल करेंगे तो आपको आठ मिलेगा और आठ का डबल करेंगे तो आपको सोलह मिलेगा। और ऐसे करते हुए आप अपनी वैल्यू को डबल करते हुए लिखते हैं। ये एक टेबल आपको लिखना होगा। बत्तीस, बत्तीस का डबल चौंसठ, चौंसठ का डबल एक सौ अट्ठाईस और ऐसे करते हुए आप इनको लिखते हैं। ठीक है, एक सौ अट्ठाईस का डबल दो छप्पन, दो छप्पन का डबल पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह एक हज़ार चौबीस, ऐसे करते हुए आप बढ़ेंगे। बट इतनी बड़ी वैल्यू में हमें काम नहीं करनी। तो अब आपके सामने पहला टास्क दिख रहा है ट्वेल्व। अब इस टेबल में हम इसको ध्यान में देख रख कर देखते हैं कि हम किन किन नंबरों को जोड़े कि हमें ट्वेल्व मिल जाए। तो अब हम देख सकते हैं कि अगर हम यहाँ पर एट और फोर को जोड़ दें, यानी एट और फोर को जोड़ें तो हमें ट्वेल्व मिल सकता है। अगर आप ध्यान से देखिए तो यहाँ पर अगर हम एट और फोर को ऐड कर दें तो हमें ट्वेल्व मिल जाएगा। तो इसका ये मतलब हुआ कि जब आपने देखा कि एट और फोर को जोड़ने में हमें ट्वेल्व मिल रहा है तो उस नंबर के नीचे आपको वन लगाना होगा। यानी ये वन देखिए आपने यहाँ लगा दिया और वन आपने देखिए यहाँ लगा दिया, बाकी रेस्ट जितने बचते हैं उनके नीचे आप जीरो लगा दोगे। तो देखिए आपको ये हो गया, ये जो मिला है वैल्यू, ये मिला है बारह की वैल्यू। उसी तरह से अगर कोई आपसे एट पूछे तो एट तो ऑब्वियसली हमको एट ही दिख रहा है, तो हमने यहाँ पर एट के नीचे वन लगा दिया और बाकी सभी के नीचे हमने जीरो लगा दिया। तो ये हमें मिल गया एट की बाइनरी वैल्यू, यानी कि वन डबल जीरो और वन ट्रिपल जीरो। उसी तरह से ये हमारी वैल्यू हो गई एट। अब कोई आपसे पूछता है कि चौदह कितना होगा, चौदह अगर हम कैसे लिखेंगे बाइनरी वैल्यू में। अब बताइए चौदह हमको बनाना होगा अगर फोर्टीन, तो आप कैसे बनाएंगे। देखिए आठ हमने ले लिया पहला, फिर उसके बाद आठ में अगर हम चार जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा, आठ चार बारह। चलिए ये तो हमें बारह मिल गया, यानी वन यहाँ लिख लिया। अब बारह में दो अगर हमने जोड़ दिया तो क्या मिल जाएगा, बारह दो चौदह। देखिए ये हमें मिल गया और बाकी में हमें रेस्ट में जीरो लिखना है। तो ये वैल्यू हमें हो गई चौदह की वैल्यू। उसी तरह से कोई आपसे पूछा हमको तेईस लिखना है, फॉर एग्जांपल कि हमें अगर तेईस लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे। तो तेईस के लिए हम क्या करते हैं, थोड़ा सा टेबल को आगे बढ़ाते हैं, यार ये इसको थोड़ा सा बिगड़ जाएगा ये। अब हमें लिखना है तेईस, तो क्योंकि आपको जब कन्वर्जन नहीं करने आएगा तब तक आप नहीं काम कर सकते हैं। तो तेईस लिखने के लिए अब देखिए सबसे पहले तो हम सोलह को देख रहे हैं, तो सोलह के नीचे हमने वन लगा दिया। सोलह और आठ कितना होता है डियर? सोलह और आठ चौबीस। हमको लिखना कितना है? तेईस, इसका मतलब ये गड़बड़ हो रहा है तो आठ को नहीं लेंगे। सोलह और चार कितना होता है? यस बीस, यानी चार को ले लिया। बीस और दो अगर उसमें और जोड़ दे तो कितना हो जाएगा? बाईस, और बाईस में अगर हम एक जोड़ दे तो कितना हो जाएगा? तेईस, एग्जैक्टली। और जो हमारी बच रही है उस वैल्यू पे हम क्या रख देंगे? जीरो। तो यहाँ पर जो आपका रिजल्ट आएगा वो आएगा आपका one zero double triple one. तो ये आपकी वैल्यू हो गई तेईस की। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। और इस तरह से आप जितना मर्जी चाहें उतने नंबर्स को लिख सकते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पर अगर कोई आपसे बोलता है थर्टी सेवन कितना होगा, तो चलिए थर्टी सेवन बना के देखते हैं। देखिए कोई भी नंबर लिख सकते हैं बाइनरी वैल्यू से। थर्टी टू ये आपने पहले ले लिया, थर्टी टू में आपको लिखना है थर्टी सेवन, तो थर्टी टू हो गया एंड नाउ फोर ले लिया तो हो गया thirty six and thirty six and one, देखिए ये हो गया थर्टी सेवन हो गया। और जितना जो रेस्ट बच रहा है सबके बीच में क्या लगा देंगे आप, जो जो बच रहा हो उसके बाद आप लगा देंगे जीरो, तो ये आपका आ गया जीरो। उसके बाद देखिए यहाँ भी बच रहा है तो यहाँ भी आप लगा दीजिए जीरो, और यहाँ भी आपके सामने बच रहा है तो यहाँ भी लगा देंगे जीरो। तो आपके सामने वैल्यू आ गई one double zero one zero one, और ये वैल्यू किसकी हो जाएगी? थर्टी सेवन की। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। तो उसी तरह से अब हम सबसे पहला काम ये करते हैं कि ट्वेल्व और एट की वैल्यू को हम यहाँ पे सबसे पहले तो लिखते हैं। तो ट्वेल्व की जो बाइनरी वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी वन वन जीरो जीरो, और एट की बाइनरी वैल्यू हो जाएगी वन जीरो जीरो जीरो। देखिए ये हमें मिल गया एट और ट्वेल्व की बाइनरी वैल्यू। अब हम क्या करते हैं कि अब हमारे सामने जो है ये डायग्राम ऑलरेडी दिया हुआ है एंड का, जैसा आप देख सकते हो यहाँ पर। अब इसी डायग्राम के माध्यम से हम क्या करेंगे कि देखेंगे कि हम इसको एंड निकालेंगे, हमें निकालना है एंड, और अब हम यहाँ पर निकालते हैं एंड। तो चलिए एंड का आपका जो टेबल है उसको देखते रहिए और उसी के हिसाब से हम लोग बात करते हैं। तो अगर आप देखिए यहाँ से तो पीछे चलते हैं, तो जीरो इंटू जीरो करने पे डियर अगर डायग्राम आप देखो तो जीरो इंटू जीरो करने पे आपको यहाँ क्या मिल रहा है? जीरो। तो इसका मतलब यहाँ पे आप लिख दोगे जीरो। उसी तरह से जीरो इंटू जीरो करने पे अगेन आपको जीरो मिल रहा है, तो यहाँ आपने जीरो लिख दिया। उसी तरह से वन इंटू जीरो करने पे आपको क्या मिल रहा है? जीरो, यानी वन इंटू जीरो करने पे आपको क्या मिला? जीरो, तो आपने यहाँ जीरो लिख दिया। और वन इंटू वन करने पर क्या मिल रहा है? वन, तो यहाँ पे आपने लिख दिया वन एग्जैक्टली। अब ये जो वैल्यू है, अब इसे हम डेसिमल में कितना लिखेंगे अब वो देखते हैं। डेसिमल में हम इसको लिखेंगे देखिए एट, क्योंकि यहाँ पर देखिए इस जगह पर एट यहाँ पर है, उसके बाकी सभी में जीरो लगा हुआ है, तो सब में हम जीरो लगा देते हैं।
और ऐसे में आप देखिए जिस भी नंबर के नीचे आपको वन दिख रहा हो वही नंबर हमारी हो जाती है। तो यहाँ पर वन जो है वो एट के पास दिख रही है, इसका मतलब है कि इसका जो रिज़ल्ट आएगा वो आएगा एट। आई होप आपको समझ में आया होगा। उसी तरह से उसी क्रम में हम आगे बढ़ते हुए अब हम अगले ऑपरेशन को देखते हैं और अगला ऑपरेशन हम इसी पे ही बनाते हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो। और अगले ऑपरेशन में यहाँ चलते हैं और इस जगह पर सेकंड ऑपरेशन हमें निकालना है किसका डियर, और का। तो अब हम यहाँ पर निकालेंगे और <clears throat> अगेन आपके ऊपर और का टेबल लिखा है हमने, उस टेबल को बस देखते चलिए और अपने रिजल्ट को ऑटोमेटिकली आप पा लेंगे। तो चलिए और की बात करते हैं। तो और हम देख रहे हैं तो और में जीरो, क्योंकि और जो लॉजिकल एडिशन डियर जो प्लस करते हैं ना बस वही होता है हमारा और, क्योंकि यहाँ वन प्लस वन जो है वन ही होता है, बस ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि मैथ में नॉर्मल मैथ में वन प्लस वन टू हो जाता है, बट यहाँ पे वन प्लस वन वन ही होता है। क्यों होता है वो हम आगे के कभी क्लास में बात करेंगे। तो यहाँ पर जीरो प्लस जीरो करने में देखिए हमें जीरो मिल रहा है, तो हमने यहाँ पे जीरो लिख दिया। जीरो प्लस जीरो करने में अगेन जीरो मिल रहा है, तो हमने यहाँ पे भी जीरो लिख दिया। अब देखिए one plus zero, one plus zero, इस लाइन को देखिए जरा, वन प्लस जीरो करने पे क्या मिल रहा है, वन, तो इसका मतलब है कि यहाँ मिल जाएगा वन। और वन प्लस वन करने पे क्या मिल रहा है, वन, तो यहाँ भी हमको मिल जाएगा वन। अब ये वैल्यू किसकी होती है, तो उसके लिए आपके सामने ये टेबल है, आप उस टेबल पे जाइए और जाकर एक बार वैल्यू रख के चेक कीजिए और देखिए क्या मिल रहा है। तो इसको हम पहले इरेज कर देते हैं आपके लिए ताकि आपको बेहतर तरीके से समझ में आए। तो यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है, पीछे से लिखते हैं तो यहाँ पर जीरो हो गया, यहाँ पर जीरो हो गया, यहाँ पर फोर हो गया, यानी फोर के नीचे वन लिखना है और एट के नीचे वन लिखना है। तो देखिए किस किस नीचे संख्या के नीचे वन मिल रहा है, एट के नीचे वन मिल रहा है और फोर के नीचे वन। अब इसका मतलब है कि इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये मिल जाएगा आपको रिजल्ट ट्वेल्व। ठीक है डियर, तो ये हमें मिल गया इसकी रिजल्ट ट्वेल्व। अब उसी क्रम में हम आगे बढ़ते हुए आगे देखते हैं और हमारी जो नेक्स्ट ऑपरेशन होगी वो होगी हमारी एक्सक्लूसिव और की। आइए अब एक्सक्लूसिव और पे चलते हैं और यहाँ पर हम देखते हैं कि किस तरह से रिजल्ट आएगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने साफ साफ यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, इसको अगर पढ़ सकते हैं तो कि नंबर ऑफ वंस अगर ऑड है, नंबर ऑफ वंस अगर ऑड है तो वहाँ पे लिखेंगे वन और अगर इवन है तो वहाँ लिखेंगे जीरो। अब ज़रा इस क्रम को, ज़रा इस रो को देखिए आप ध्यान से, तो यहाँ पर नंबर ऑफ वन कितनी बार दिख रहा है, एक बार दिख रहा है ना। देखिए एक वन टाइम है ना, ये वन टाइम है वन, तो इसका वन ऑड होता है कि इवन होता है, क्या होता है, ऑड होता है। तो इसका मतलब है कि ये ऑड जब आ गया तो ऑड यहाँ क्या लिखेंगे, वन लिखेंगे। देखिए यहाँ वन आ गया। उसी तरह से जो है फिर नीचे इस रो में देख रहे हैं, इस रो में अगर देखिए ध्यान से तो नंबर ऑफ वन यहाँ पर कितनी बार है, एक बार है, अगेन यहाँ पर भी एक बार है, और ऑड होने पे क्या लिखना है, वन लिखना है। देखिए यहाँ पर भी वन आ गया। यहाँ पर देखिए नंबर ऑफ वन कितनी बार है, दो बार है।
ठीक है, और दो क्या होता है, इवन होता है, और इवन में क्या लिखेंगे हम लोग यहाँ पर जीरो। तो देखिए जीरो लिख दिया, और क्योंकि जीरो ऑलरेडी इवन संख्या है तो यहाँ पे हम जीरो लिखते हैं। आइए उसी तरह हम यहाँ चलते हैं। यहाँ पर देखिए जीरो जो है दो बार है, यानी कि इस जगह पर नंबर ऑफ वन को पहले देखते हैं। नंबर ऑफ ऑड जो है देखिए यहाँ पर कितनी बार दिख रहा है, देखिए ध्यान से वन और जीरो, वन और जीरो करने पे नंबर ऑफ ऑड होगा यहाँ पर वन, और बाकी सभी में हो जाएगा जीरो जीरो और जीरो। देखिए है ना, देखिए जीरो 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 हो गया, zero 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 zero, और यहाँ पे वन जीरो वन, देखिए वन जीरो वन और वन वन जीरो, देखिए वन वन जीरो। अब ये किसकी वैल्यू है डेसिमल में, इसको भी देख लेते हैं। तो अगर आप इसको समझेंगे तो पहले इसको हम इरेज कर लेते हैं यहाँ पर, ताकि आपको अच्छे से समझ सकें आप इन चीज़ों को। अब यहाँ पर हम लिखेंगे जीरो, यहाँ देखिए वन के नीचे जीरो आ गया, फिर टू के नीचे जीरो आ गया, फिर फोर के नीचे देखिए वन है और एट के नीचे जीरो है। देखिए किस संख्या नीचे आपको वन मिल रहा है, यस फोर के नीचे। तो इसका मतलब है कि जो आपकी वैल्यू होगी वो हो जाएगी फोर। तो यह मतलब है कि ये जो रिज़ल्ट आ रहा है ये आ रहा है फोर। ठीक है, आइए पहले हम इस प्रोग्राम को रन करा के देखते हैं और फिर हम लोग इसके आगे के कॉन्सेप्ट पर डिस्कशन करेंगे। तो इसका आगे का पहले इसको रन कराते हैं, और रन कराने के लिए हम ऑनलाइन कंपाइलर का इस्तेमाल करते हैं। और हमने पहले से ही इस प्रोग्राम को लिखा हुआ था आप लोग के लिए, ताकि आप टाइप करने से हम बच सकें। देखिए एंड के लिए हम यहाँ पर इस तरह से एंड लगा देते हैं, और के लिए हमने देखिए इस तरह से जो है और लगा लिया, और जब आपको यूज़ करना हो एक्सक्लूसिव और का तो वहाँ पे इस तरह से साइन लगाएंगे। और चलिए बारह और आठ, जैसा कि हमने यहाँ पे देखा हुआ था ऑलरेडी बारह और आठ पे ही काम कर रहे हैं। तो पहला वाला देखिए आठ आ रहा है, दूसरा बारह आ रहा है, तीसरा चार आ रहा है, तो हमारा भी यही वैल्यू आनी चाहिए। तो चलिए देखते हैं, और यहाँ पे हम इसको लिख देते हैं कि ये जो है एंड है, और लाइन चेंज कर देते हैं ताकि हम अपने आंसर को अच्छे से देख सकें। ये और है, और यहाँ पर भी हम लाइन को चेंज कर देते हैं, और ये आपका जो है एक्सक्लूसिव और है, लाइन और चेंज करने की नीड नहीं है। अब ये रन कराते हैं। अब अब हम इसको रन करा के चेक करते हैं और देखते हैं कि क्या रिजल्ट आ रहा है। तो देखिए आठ, बारह और चार, यानी आठ एंड में है, बारह और में है और चार एक्सक्लूसिव और में है। और यहाँ भी आप देख सकते हैं हमारा जो है आठ जो है एंड में आ रहा है। यहाँ देखिए ये आठ एंड में आया, बारह जो है वो और में आया, और चार जो है एक्सक्लूसिव और में आ रहा है। तो आई होप आपको एंड और एक्सक्लूसिव और जो है वो समझ में आया होगा। अब आपके सामने दो ऑपरेटर और बच रहे हैं, तीन ऑपरेटर सॉरी, वो कौन-कौन से हैं उसके पहले बात कर लेते हैं। तो, तो यहाँ पर देख सकते हैं आप और कौन से ऑपरेटर बच रहे हैं हमारे पास।
हम्म, थोड़ा लोडिंग में समय ले रहा है, थोड़ा सा वेट करना होगा ताकि हम बात करें। वैसे चलिए कॉम्प्लीमेंट बच रहा है, लेफ्ट साइड और राइट साइड बच रहा है, वैसे मुझे याद ही है। तो आइए अब बात करते हैं नेक्स्ट हमारी जो है वो वंस कॉम्प्लीमेंट है, उसके बारे में ये होता क्या है उसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा होगा वो कॉम्प्लीमेंट्स होगा, उसको हम लोग बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट्स। कॉम्प्लीमेंट्स जो होता है बेसिकली जो है it is a reverse sign, it is a reverse sign. Reverse sign का मतलब है कि अगर पॉजिटिव है तो नेगेटिव हो जाएगा, पॉजिटिव है तो नेगेटिव होगा, नेगेटिव है तो पॉजिटिव होगा, अदरवाइज़ ये और कुछ नहीं करता, नेगेटिव है तो पॉजिटिव हो जाएगा। ठीक है, बस ये ध्यान रखिए। तो अब ये कैसे होगा वो समझते हैं और क्या रिजल्ट आएगा। तो पहले इसकी लॉजिक को पकड़ते हैं कि आखिर ये काम कैसे कर रहा है। जैसे मान लीजिए कि अगर आपने एस कॉम्प्लीमेंट निकाल लिया, फॉर एग्जांपल अगर हम इस सिर्फ ए की बात करें तो ए का जो बाइनरी वैल्यू है वो है वन वन जीरो जीरो। तो सबसे पहला काम ये करना होता है कि हम इसमें कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए सबसे पहले एक बिट को हम जोड़ देते हैं। जब हम जोड़ेंगे एक बिट को तो ये आ जाएगा zero plus one one, then zero, फिर वन और वन। और अब हम इसका अगर binary value decimal value calculate करने का एफर्ट करें तो आपके सामने क्या वैल्यू आएगी उसको देखते हैं। तो अब यहाँ पर अगर हम इसको कैलकुलेट कर रहे हैं इसकी डेसिमल कन्वर्जन, तो देखिए एट के नीचे वन लिखेंगे, चार के नीचे वन लिखेंगे, जीरो टू के नीचे जीरो लिखेंगे और वन के नीचे वन लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पर आठ के नीचे जो है दिख रहा है, चार के नीचे दिख रहा है, जीरो के नीचे है और जीरो दो के नीचे नहीं है और वन के नीचे है। तो आठ चार बारह और एक तेरह, यानी इसका जो रिजल्ट आएगा वो आएगा थर्टीन। क्योंकि हमने बताया कि साइन भी उल्टा होता है तो इसका मतलब है कि ट्वेल्व तो प्लस में था तो साइन यहाँ पे उल्टा लग के हो जाएगा माइनस थर्टीन। आइए अब इसको चेक करते हैं क्या माइनस थर्टीन हमें मिल रहा है रिजल्ट में। तो चलिए अब यहाँ पर हम अपने प्रोग्रामिंग में चलते हैं, कंपाइलर को ओपन करते हैं और यहाँ पर हम अगला साइन जो है देते हैं प्रिंट ऑफ करके और इस जगह पे लिखते हैं कॉम्प्लीमेंट्स, कॉम्प्लीमेंट्स, और इस जगह पे हम कॉम्प्लीमेंट्स के लिए साइन लगाते हैं दिस, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट जो है यूनरी ऑपरेटर होता है तो सिर्फ हमें एक ही वेरिएबल का इस्तेमाल करना होगा। और ये हमने कॉम्प्लीमेंट निकाला और ये हमने कर दिया इसको रन, और देखते हैं कि 12 है, रिजल्ट आना चाहिए माइनस थर्टीन, और देख सकते हो कि यहाँ पर माइनस थर्टीन आ रहा है। लाइन को हम चेंज करके फिर से रन कराते हैं आप सभी के लिए ताकि आपको रिजल्ट अच्छे से दिख सके। तो देखिए यहाँ पर आपको माइनस थर्टीन आ रहा है। ठीक है डियर, तो चलिए इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हैं और हम आगे के कुछ और भी ऑपरेटर जो हमारे पास हैं दो तरह के, एक है लेफ्ट शिफ्ट और दूसरा है राइट शिफ्ट। अब लेफ्ट शिफ्ट और राइट शिफ्ट को समझने के लिए हमने क्या किया कि यहाँ पर एक एग्जाम्पल का सहारा लिया, एक बॉक्स को समझते हैं बॉक्स बनाकर, ताकि हम उसमें आपको समझा पाएंगे अच्छे से कि आखिर लेफ्ट शिफ्ट और राइट शिफ्ट काम कैसे करता है।
तो ये हमने कुछ एक बॉक्स बना लिया, एक दो एक दो तीन चार और एक एक्स्ट्रा ले लेते हैं ताकि आपको अच्छे से हम समझा पाएँ। हम्म तो चलिए ये हमने एक बॉक्स बना लिया ताकि आपको समझा सकें हम अच्छे से। तो अब जैसा कि अगर हम लेफ़्ट शिफ्ट अप्लाई करते हैं ट्वेल्व पर, मतलब ट्वेल्व की जो बाइनरी वैल्यू है वो क्या है डियर, अगर आप देखिए ध्यान से तो ट्वेल्व की बाइनरी वैल्यू है वन वन, एक मिनट डियर, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, क्योंकि हम इसका इस्तेमाल आगे करेंगे तो इसीलिए हम क्या करते हैं इसको कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, कंट्रोल सी एंड वी. चलिए अब हम लिखना स्टार्ट करते हैं क्योंकि बार बार इसका यूज़ होगा तो इसलिए जो है हमने इसको अलग से बना के रख लिया है। हाँ चलिए, तो ये देखिए यहाँ पर है वन, फिर ये हो गया वन, ये हो गया जीरो, ये हो गया जीरो। तो अगर हमने आपसे कहा कि जो है आप धक्का लगाइए, धक्का लगाने मतलब कि अगर आप राइट साइड से धक्का लगाते हैं तो क्या आएगा रिज़ल्ट, और अगर आप इसी को हमने आपके लिए थोड़ा सा ट्विस्टिंग कर दी और सेम क्वेश्चंस रिपीट किया हमने कि अगर आप इसको लेफ़्ट से धक्का लगाते हैं तो क्या आएगा, यानी लेफ़्ट का सेंस हो गया दिस. देखिए हमने कहा कि दो साइड से आप धक्का लगाइए, अगर आप लेफ़्ट से धक्का लगाते हैं, मान लीजिए पहला हमने देखा कि अगर आप राइट से धक्का लगाते हैं, मतलब कि आप जो है पहले एग्जाम्पल को पकड़ चलते हैं इस वाले को, कि अगर आप इस साइड से धक्का लगाएंगे तो आपकी वैल्यू क्या मिलेगी उसकी डिस्कशन करते हैं। तो अगर आप राइट से धक्का लगाते हैं इस जगह पर तो आपके सामने क्या वैल्यू आएगी, तो जब यहाँ पर आप राइट से धक्का लगा रहे हैं तो आपकी जो वन है वो पुश करेगी आगे के डायरेक्शन पर, मतलब आगे के डायरेक्शन का सेंस ये हुआ कि जब आप वन को धक्का लगा रहे हैं तो अब जो आपका वन है वो चौथे वाले सेल से हटकर तीसरे वाले सेल की तरफ चला जाएगा। यानी कि यहाँ पर देखिए इस वन को आपने यहाँ लिख दिया, इस वन को आपने यहाँ लिख दिया, और जो ये एक जीरो बचा और जो अगली वैल्यू जीरो थी वो आपकी नीचे ड्रॉप हो गई, मतलब वो नीचे गिर गया, यानी जो अगली वैल्यू थी वो आपकी क्या हो गई, नीचे की साइड में गिर गई, क्योंकि आगे तो कोई प्लेस है नहीं, तो इसीलिए वो क्या हो गई, नीचे ड्रॉप हो गई। ठीक है, तो ये आपने देखा कि जो अगली वैल्यू थी वो नीचे के साइड में ड्रॉप हो गई।
ठीक है, जब आपने धक्का लगाया इसको लेफ़्ट साइड में, मतलब राइट साइड राइट साइड में, तो आपके सामने जो वैल्यू बन के आई वो आई लाइक दिस, यानी वन वन ज़ीरो। और वन वन ज़ीरो जो है वो किसकी वैल्यू होती है, अगर आप इसको बाइनरी में कन्वर्ट करें, सॉरी डेसिमल में, तो आपको मिलेगा क्या वो देख लेते हैं। तो अगर आप इसको कन्वर्ट करें डेसिमल में तो आपके सामने मिलेगा वन वन ज़ीरो, मतलब ये हो गया वन वन और ये हो गया ज़ीरो। इसका मतलब है कि ये चार दो छः, तो इसका रिज़ल्ट आएगा आपके सामने छः। उसी तरह से अगर आप जो है इसको धक्का लगाते हैं, नीचे वाले एग्जाम्पल को देखें अगर, तो अगर आप इधर धक्का लगा रहे हैं तो आपकी वैल्यू जो है वो कहाँ जाएगी वो देखिए। अब यहाँ पर अगर हम बात करें तो इस जगह पर अगर आपने धक्का लगाया तो देखिए जो आगे वाली वैल्यू है वो तो सबसे पहले वाले सेल में आ जाएगी, यानी वन यहाँ देखिए यहाँ आ गया वन आपका, सॉरी, हम्म, तो जो आपका जो पहला वन है वो पहले वाले सेल में आ गया, यानी इस जगह पे। और दूसरी वाली वन देखिए यहाँ आ गई, और तीसरा जीरो यहाँ आ गया, और ये जीरो यहाँ आ गया, और यहाँ भी आपका बच गया जीरो। लेकिन हमें सिर्फ चार ही बिट पे काम ही करना है, हम पाँचवें बिट को तो लेंगे नहीं, यानी ये बिट हमारे लिए बेकार है। ये जो बिट हमारी देख रहे हैं जिसको हमने कलर चेंज कर दिया ताकि आप समझ सकें, तो ये बिट की वैल्यू हमारे लिए हमारे लिए बेकार है। तो अब हमारे सामने जो नई वैल्यू आ रही है वो आ रही है वन ट्रिपल जीरो, यानी वन ट्रिपल जीरो। तो ये जो वैल्यू आई है वो आई है वन ट्रिपल जीरो। तो one triple zero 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 and zero. तो इसका मतलब है कि अगर आप लेफ़्ट शिफ्ट अप्लाई करेंगे तो आपके पास जो रिज़ल्ट आएगा वो आएगा एट। तो चलिए देख लेते हैं क्या हमारा भी वही रिज़ल्ट आ रहा है ए और बी अप्लाई करने पर। तो चलिए इसके लिए हम लोग यहाँ प्रोग्राम को रन कराते हैं और इस बार हम देखते हैं प्रिंटफ, पहला लगाते हैं right shift is equal to percent D, और यहाँ पर हमें अप्लाई करना है उसको ए के ऊपर, तो ए राइट शिफ्ट एक स्टेप आगे बढ़ा दिया और printf double inverted left shift और is equal to percent D comma bracket में ए लेफ्ट शिफ्ट हमने करा दिया वन, और ये हमारा क्लोज हो गया। हम लाइन को चेंज कर लेते हैं ताकि हम आंसर को अच्छे से देख सकें, और इस वाले को भी आंसर स्लैश एन कर दिया। आइए रन कराते हैं और देखते हैं कि क्या रिज़ल्ट आ रहा है। तो देख सकते हैं कि पहला सिक्स आ रहा है पहला सिक्स आ रहा है, ठीक है, एग्जैक्टली सही है, राइट शिफ्ट। दूसरा चौबीस आ रहा है, देखिए एक्चुअली मिस्टेक मेरी ही है क्योंकि इसने जो है पूरा वैल्यू लिया है ये वन को भी, तो देखिए उस जगह पे रिजल्ट आएगा चौबीस, ना कि आठ। मिस्टेक मेरी, हमने ध्यान नहीं दिया कि हमें पूरा काउंट करना है। तो ये जो रिज़ल्ट आएगा, देखिए अगर देखेंगे आप तो सोलह और चार सोलह आठ चौबीस होता है, तो रिज़ल्ट आएगा यहाँ पर चौबीस। तो ये आपको रिज़ल्ट मिल गया चौबीस, ठीक है। तो इस जगह पे हमने जो है bitwise के सिक्स सारे ऑपरेटर के बारे में डिस्कशन किया हुआ है और यही हमारा क्वेश्चन का सोल्यूशन भी था जो क्वेश्चन पूछा गया था, क्योंकि हमने एंड और नॉट, एंड और एक्सक्लूसिव और कॉम्प्लीमेंट्स, ये सभी का ही जो है एक साथ प्रोग्राम बना दिया, ताकि अगर कहीं से भी एग्ज़ाम क्वेश्चंस घूमता है तो आप उसका आंसर सही तरीके से दे सकें, ठीक है। अगर आप यहाँ तक वीडियो पे जुड़े हुए हैं तो अगर मुझे होप है मुझे कि वीडियो आपको अच्छा भी लगा होगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इसी तरह से जुड़े रहें और आपको अच्छी अच्छी प्रोग्रामिंग स्किल मिलेगी प्रोग्रामिंग करने को। और तब तक मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद, अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद डियर।